भाइयों और बहनों, प्रेस के हमारे मित्रों, आप सबका यहाँ बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार। कैसे हैं आप? मैनिफेस्टो मैनिफेस्टो आपको अच्छा लगा? आपने देखा होगा कि प्रधानमंत्री पैनिक कर गए हैं। हाँ, बिल्कुल हिल गए हैं, घबरा गए हैं। क्रांतिकारी मैनिफेस्टो है। तो मैं शुरुआत एक कहानी से करना चाहता हूं जिसने ये जो ओबीसी, दलित, आदिवासी की politics है, उस उस डायरेक्शन में उसको समझने उसको समझने में मेरी थोड़ी मदद की। एक दिन 10-15 साल पहले मैंने एक अखबार में छोटी सी न्यूज देखी कि हिंदुस्तान की एक फैशन डिजाइनर फ्रांस में जाकर अपने कपड़े फैशन शो कर रही थी। तो मुझे काफी अच्छा लगा कि फ्रांस फैशन की राजधानी मानी जाती है, फ्रांस के डिजाइनर अपने आप को दुनिया के सबसे टॉप फैशन डिजाइनर मानते हैं। तो मैंने कहा देखो बड़ी अच्छी बात है, हिंदुस्तान की एक फैशन डिजाइनर पहली बार फ्रांस के पेरिस में जाकर अपना अपने कपड़े दिखा रही है। दो तीन दिन बाद उसी अखबार में मैंने एक आर्टिकल देखा कि फ्रांस के डिजाइनर्स ने हिंदुस्तान के जो डिजाइनर थी उसका मजाक उड़ाया कि देखो इसको तो डिजाइन ही नहीं आती। तो अब मेरे दो तीन फैशन डिजाइनर दोस्त हैं जो फ्रांस में, इटली में फेमस फैशन डिजाइनर्स हैं। तो मैंने फोन उठा के मैंने एक फैशन डिजाइनर्स को फोन लगाया जो मेरा दोस्त है। मैंने उससे कहा देखो तुम लोग क्या कर रहे हो, तो कहता है क्या? मैंने कहा हिंदुस्तान से एक लड़की आती है, पहली बार आती है, अपना, अपने कपड़े दिखाती है, फैशन दिखाती है, और आप लोग डर गए तो आप लोग उसका मजाक उड़ा रहे हो कि आपको अच्छा नहीं लगा कि इंडिया की एक औरत आपके सामने आकर जो आप काम करते हो उससे अच्छा काम कर गई। नहीं, ताली मत बजाइए, अभी कहानी पूरी नहीं हुई है। तो वो मुझे कहता है देखो तुम लोग सुपर पावर सुपर पावर की बात करते रहते हो, मगर ऐसे तुम लोग सुपर पावर कभी नहीं बनोगे। और अगर तुम सचमुच बात समझना चाहते हो तो मैं समझा देता हूं, मगर तुम्हें अच्छी नहीं लगेगी बात। मेरा दोस्त है, मैंने कहा देखो बात यह है कि हिंदुस्तान से लड़की आई है, तुम लोग घबरा गए हो, तो ऐसे उल्टे सीधे बहाने मत बनाओ। कहता है नहीं मैं समझाता हूं तुम्हें। मुझे कहता है राहुल, मुझे फैशन डिजाइनर कहा जाता है, हम सबको फैशन डिजाइनर कहा जाता है, मगर हम फैशन डिजाइनर नहीं हैं, हम दर्जी हैं। फैशन डिजाइनर सिर्फ नाम दिया गया है, हम हैं दर्जी। और आप दर्जी से बात कर रहे हो। आपने मुझे कोई भी कपड़ा दे दिया, मैं उस कपड़े को समझ जाता हूं, छूते ही मुझे कपड़े के बारे में पूरा सब पता लग जाता है, कैसे गिरेगा, कैसे काटा जाएगा, किस पर किस प्रकार लगाया जाएगा, मैं सब जानता हूं, मैं कारीगर हूं। आपने जो औरत भेजी वो कपड़े को नहीं समझती है। वो जो ड्रेस वो दिखा रही थी वो उसने नहीं बनाया है। उसके बैक ऑफिस में एक दर्जी बैठा हुआ है जो कपड़े को समझता है। आपने यहां एक दलाल भेजा है, एक दलाल भेजी है, आप उस दर्जी को भेज दो, हम ताली बजाएंगे। मैं हैरान हो गया।
उसने कहा कि देखिए, आप सुपर पावर की बात कर रहे हो और जो आपके देश को बनाता है, चाहे वो नाई हो, चाहे वो दर्जी हो, चाहे वो बढ़ई हो, मेटल वर्क्स का काम करता हो, इलेक्ट्रिशियन होता है, उसको आप छुपा के बंद कमरे में रखते हो। और ये औरत जिसको आपने भेजा है, इसको कपड़ा तो समझ नहीं आता, क्यों हम इसकी ताली बजाएं? बहुत गहरी बात बोली। और उसके बाद मैं सोचने लगा। फिर मीडिया में मेरे बारे में कहते हैं, कहते थे कि politics में इंटरेस्टेड नहीं है, नॉन सीरियस है। आपने देखा होगा मीडिया में 24 घंटा non serious, non serious, non serious. MNREGA non serious, जमीन अधिकरण bill non serious, Niyamgiri non serious, Bhatta Parsaul non serious, Amitabh Bachchan, Aishwarya Rai, Virat Kohli serious. मतलब, मतलब हिंदुस्तान की politics में मान लीजिए ये कमरा है, इसमें हजार लोग बैठे हैं, हजार लोग में से आप यहां पे 20 लोगों को हेडफोन दे दीजिए और माइक्रोफोन दे दीजिए, और वो 20 लोग 24 घंटा चर्चा कर रहे हैं और 990 लोग यहां बैठे हुए हैं, उनकी ना कोई बात सुनता है, ना उनके पास लाउडस्पीकर, ना उनके पास माइक्रोफोन, हेडफोन, वो देखते रह जाते हैं। और जब भी कोई 90% की बात करता है तो वो नॉन सीरियस हो जाता है। तो मैंने शुरू किया, मैंने कहा देखता हूं ये जो लोग कह रहे हैं नॉन सीरियस, इनकी कंपनीज में इनके स्टेक होल्डर्स कौन है, इनके जो बड़े-बड़े पत्रकार हैं, जो एंकर्स हैं, मैंने इनके नाम निकाल, नाम निकालने शुरू किए। 95% का इनमें एक है ही नहीं, एक ओबीसी नहीं है, एक ओबीसी एंकर नहीं है हिंदुस्तान में।
एक ओबीसी एंकर नहीं है, एक दलित एंकर नहीं है, एक आदिवासी एंकर नहीं है। सारी की सारी कंपनियों के लिस्ट में 90 परसेंट से एक मालिक है ही नहीं, तो लाउडस्पीकर आपके हाथ में ही नहीं है। और अगर लाउडस्पीकर आपके हाथ में नहीं है तो जो भी आप बोलोगे वो नॉन सीरियस। मैंने अगर इनके हाथ में लाउडस्पीकर दे रखा है, मतलब फुल पावर वाला लाउडस्पीकर, तो बाकी सब बोले ना बोले वो तो नॉन सीरियस ही होगा। वो सीरियस तो वही है जिनके हाथ में लाउडस्पीकर है। तो मीडिया में आपका कोई नहीं। और मीडिया को किसका पैसा जाता है? जीएसटी का पैसा जाता है, सरकारें पैसा देती हैं। हर स्टेट की सरकार, दिल्ली की सरकार हजारों करोड़ रुपए देती है, हिंदुस्तान की सरकार हजारों करोड़ रुपए देती है। किसका पैसा है ये? ये जीएसटी से आता है, ये 90 परसेंट का पैसा है। अब मैं कह रहा हूं कि भैया अगर 90 परसेंट का पैसा है तो एक दो लाउडस्पीकर तो पकड़ा दो। उसके बाद मैंने कहा ठीक है, मीडिया में कोई नहीं तो जुडिशरी को देखते हैं। 650 हाई कोर्ट जजेस हैं, 90 परसेंट आबादी के पास 650 में से 100, और वो भी छोटे छोटे। और जब तक आप सुप्रीम कोर्ट में पहुंचोगे खत्म। चलिए बड़ी बड़ी कंपनियों को देखते हैं। 200 सबसे बड़ी कंपनियां हिंदुस्तान में, उनके मालिकों की लिस्ट निकालो। 16 लाख करोड़ रुपए, 16 लाख करोड़ रुपए उन 200 में से 25 लोगों को नरेंद्र मोदी ने दिया है। 16 लाख करोड़ रुपया, मतलब अगर आप 25 बार किसान कर्जा माफ करो, हिंदुस्तान का किसान का कर्जा 25 बार माफ करो, उतना पैसा नरेंद्र मोदी ने 25 लोगों को दिया है। 200 में से एक ओबीसी नहीं, एक दलित नहीं, एक आदिवासी नहीं। उनकी सीनियर मैनेजमेंट में एक दलित नहीं, एक आदिवासी नहीं, एक ओबीसी नहीं।
तो जहां भी देखो, मीडिया में देखो, प्राइवेट अस्पतालों को देखो, बड़ी बड़ी कंपनियों को देखो, जुडिशियल सिस्टम को देखो, जहां भी देखो कोई है ही नहीं वहां पे, 90% का कोई है ही नहीं। अब मुझे फ्रैंकली जात में इंटरेस्ट नहीं है, मुझे इंटरेस्ट न्याय में है। मैं सिर्फ मैं सिर्फ यह कह रहा हूं, मैं सिर्फ यह कह रहा हूं कि हिंदुस्तान में आज 90% के साथ अन्याय हो रहा है, भयंकर अन्याय हो रहा है। अब मैंने अब मैंने यह भी नहीं कहा, आज तक मैंने यह भी नहीं कहा कि हम कोई एक्शन लेंगे। मैंने सिर्फ यह कहा है कि देखिए, ये पता लगाते हैं कि कितना अन्याय हो रहा है, इसका तो कोई ऐतराज नहीं होना चाहिए। अगर आपको चोट लगे और मैं आपसे कहूं, भैया शांत हो जाए जरा, और मैं आपसे कहूं कि देखिए इनको चोट लगी है, एक्सरे करा लीजिए, तो एक्सरे से किसी को इतराज तो नहीं होना चाहिए ना। मगर आप देखिए, नेशनल मीडिया को देखिए, नरेंद्र मोदी को देखिए, जैसे ही मैंने एक्सरे की का शब्द प्रयोग किया, मैंने सिर्फ यह कहा कि टेस्ट करते हैं अन्याय कितना है, सारे के सारे खड़े हो गए। देश को तोड़ने की कोशिश हो रही है, देश को बांटने की कोशिश हो रही है। एक्सरे से क्या बटेगा, कैसे बटेगा? एक्सरे से सिर्फ 90% को यह पता लगेगा कि उनकी भागीदारी कितनी है। अब सारे के सारे देशभक्तों को यह अच्छा लगना चाहिए। देशभक्त क्या चाहता है? देशभक्त देश में न्याय चाहता है। देशभक्त देशभक्त अन्याय थोड़ी चाह सकता है। देशभक्त चाहता है कि हिंदुस्तान आगे बढ़े, देशभक्त चाहता है कि हिंदुस्तान एक दिन सुपर पावर बने, जो भी जैसे भी आप कहना चाहो। तो अगर आप सुपर पावर बनना चाहते हो, चाइना से मुकाबला करना चाहते हो, तो 90% शक्ति का प्रयोग तो करना पड़ेगा। अगर आप 90% की शक्ति का प्रयोग ही नहीं करोगे तो कैसे बनोगे?
तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि सारे के सारे लोग अपने आप को देशभक्त कहते हैं, सारे के सारे जो अपने को देशभक्त कहते हैं एक्सरे से डरते हैं। मोदी जी ने 10 साल देश को कहा कि मैं ओबीसी हूं। जैसे ही मैंने एक्सरे की बात की, जाति जनगणना की बात की, नरेंद्र मोदी कहते हैं जाति नहीं। अरे जात नहीं है तो आप ओबीसी कैसे? फिर आपको फिर आपको उस टाइम कहना था मेरी तो कोई जात ही नहीं है। और फिर कहते हैं हिंदुस्तान में सिर्फ दो जात हैं, अमीर और गरीब। ठीक है, अगर आप ये बात मानते हो कि हिंदुस्तान में सिर्फ दो जात है, अमीर और गरीब, तो मैं आपसे कहता हूं कि गरीबों की लिस्ट निकालिए, उसमें आपको ओबीसी, दलित, आदिवासी मिल जाएंगे, और अमीरों की लिस्ट निकालिए, उसमें आपको एक दलित, एक आदिवासी, एक पिछड़ा नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। तो ये मेरे लिए अब राजनीतिक मुद्दा नहीं है, ये आप बात समझ लीजिए। ये अब मेरा लाइफ का मिशन है। सुनिए सुनिए, अब लाइफ मिशन में, लाइफ लाइफ मिशन में और राजनीतिक रा, राजनीति और लाइफ मिशन में फर्क मैं आपको बताता हूं। लाइफ मिशन में कॉम्प्रोमाइज नहीं होता है। राजनीति में राजनीति में कॉम्प्रोमाइज किया जा सकता है, लाइफ मिशन में कॉम्प्रोमाइज नहीं होता। और और ज्यादा लोग आ गए।
और तो तो दो तीन चीजें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं और और काम किस डायरेक्शन में करना चाहिए। सबसे पहले इसमें एक पॉलिटिकल डायरेक्शन है। पॉलिटिकल डायरेक्शन आपने मैनिफेस्टो में अच्छी तरह देख लिया है। आपने ही कहा कि मैनिफेस्टो क्रांतिकारी डॉक्यूमेंट है, उसमें एक्सरे है और उसमें जो इनकम इनइक्वालिटी नरेंद्र मोदी जी ने की है, जो 22 लोगों को उन्होंने 16 लाख करोड़ रुपए ट्रांसफर किया, थोड़ा सा पैसा, ज्यादा नहीं, थोड़ा सा पैसा Congress पार्टी का मैनिफेस्टो वापस 90 परसेंट को देने जा रही है। थोड़ा सा हमने, मतलब हमने हमने कैलकुलेट करके, हमने कैलकुलेट करके 16 लाख करोड़ रुपए नहीं दिया, कैलकुलेट करके हमने जो हमें लगा, जो न्याय हमें लगा कि इतना, इतनी मदद करनी चाहिए, हमने मैनिफेस्टो में डाल दिया है। मगर उससे भी ज्यादा बड़ा एक काम है जो आप, मैं और हम सब को एक साथ करना पड़ेगा। देखिए, जो पिछड़े लोग हैं, सबसे पहले ये शब्द मुझे अच्छा नहीं लगता है, ये पिछड़े लोग, ये शब्द अच्छा नहीं है। सबसे पहले इस शब्द को खत्म करना है। अब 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 इसका मतलब क्या है? देखिए, आपको यह समझना है कि आपके साथ किया क्या गया है। ये जो पूरी मूवमेंट है ना BJP वाली, इसका मिशन आपकी हिस्ट्री को मिटाने का है कि आप लोग, आप लोग अपनी हिस्ट्री ना पहचानो और ना समझो। तो एक प्रकार से आपको बीते हुए समय से काट दिया गया है।
ये हुआ है आपके साथ और आपकी हिस्ट्री है। आपकी हिस्ट्री फूले जी हैं, अंबेडकर जी हैं, नहीं अंबेडकर जी हैं, मगर वो बहुत चुने हुए लोगों की हिस्ट्री है, दो तीन चार लोगों की हिस्ट्री है। मगर एक्चुअली फूले जी जैसे करोड़ों लोग थे जिन्होंने जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी 24 घंटा अपना खून पसीना दिया, मगर उनकी कोई बात ही नहीं करता है। तो जो आपकी जो आपकी हिस्ट्री जो जो आपकी हिस्ट्री है जिसको मिटाया गया है, जिसको मिटाया गया है, उसको रिवाइव करना है। आजादी की लड़ाई में मैं आपसे पूछता हूं, आजादी की लड़ाई में आपका क्या रोल था? क्या रोल था आपका आजादी की लड़ाई में? सेंट्रल रोल था आपका आजादी की लड़ाई में। आजादी की लड़ाई पिछड़ा वर्ग, दलित, आदिवासी, इन सबने लड़ी, मगर कोई मेंशन ही नहीं। माइनॉरिटी भी, माइनॉरिटी भी। तो मेरा कहना है कि जब तक हम आपकी हिस्ट्री को रिवाइव नहीं करेंगे, जब तक आपकी एक बार फिर जड़ नहीं लगेगी, हिस्टोरिकल जड़ नहीं लगेगी, तब तक यह लड़ाई नहीं लड़ी जा सकती। मगर यह एक बात समझ लीजिए कि जो मैंने आपसे पहले कहा, यह मेरे लिए राजनीति नहीं है, यह मेरे लिए लाइफ मिशन है, इसको छोड़ने वाला नहीं हूं मैं। और मैं गारंटी करके कह रहा हूं, जो कांचा जी ने कहा, आप लिख लो, आप लिख लो, जाति जनगणना को कोई शक्ति नहीं रोक सकती है। और, और जितना, जितना इसको, जितना इसको रोका गया, जितना इसको रोका गया, उतनी तेजी से, उतनी फोर्स से यह वापस आएगा। क्योंकि हिंदुस्तान के नब्बे परसेंट लोगों को यह बात समझ आ गई है। शायद वो आज कह नहीं रहे हैं, खुलकर कह नहीं रहे हैं, मगर उनको बात समझ आ गई है कि हिंदुस्तान के इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर में, हिंदुस्तान की इकोनॉमी में, हिंदुस्तान के जुडिशरी में उनकी कोई जगह नहीं है और देश 90 परसेंट उनका है, तो इसको रोका नहीं जा सकता है। और जैसे ही हमारी सरकार आएगी, मैं आपको बता रहा हूं, पहला काम जाति जनगणना होगा। अब अब आपको अब आपको ये जो 90 परसेंट हैं, इनको आपका रोल, आपका काम है, आपका रोल है कि इनको बताना कि देखिए इस देश में आपकी भागीदारी नहीं है। व्हाट्सएप पर, इंस्टाग्राम पर रील देखकर भागीदारी नहीं बनती है। मैंने भाषण में कहा कि हिंदुस्तान के युवा सात आठ घंटा इंस्टाग्राम की रील देख रहा है। 90 परसेंट सात घंटा, मैंने चेक किया, सर्वे कराया। हरियाणा में मैंने लोग भेजे, सर्वे कराया कि भाई युवा कितने घंटे इंस्टाग्राम पे हैं? सात घंटे। मतलब BJP का काम जो ओबीसी वर्ग है, दलित वर्ग है, आदिवासी वर्ग है, उनका ध्यान भटकाने का है। कभी इधर कभी इधर भेजेंगे, कभी उधर भेजेंगे, कभी पाकिस्तान, कभी चाइना, कभी बॉलीवुड। आप भी उसमें हैं भैया, आप आप भी 90 परसेंट में हैं और आपकी आपकी हालत हम जानते हैं, आपका, आपको क्या सहना पड़ता है हम सब जानते हैं। तो ये ध्यान भटकाते हैं। ये पूरा का पूरा जो इनको मूवमेंट है, इसका लक्ष्य ओबीसी का ध्यान भटकाना, यही है लक्ष्य। और प्रॉब्लम इनकी क्या है कि ध्यान को आप इतनी टाइम ही भटका सकते हो, और अब वो टाइम आ रहा है कि अब ओबीसी पूछ रहा है कि भैया ये हो क्या रहा है, मतलब राम मंदिर बन गया और उसमें हमारा एक आदमी नहीं दिखा।
Parliament नया खुल गया, बड़ी पूजा हुई, नरेंद्र मोदी बैठे, मगर हमारा एक आदमी उसमें नहीं दिखा। दलित आदिवासी यही तो कह रहे हैं, आदिवासी राष्ट्रपति है हिंदुस्तान में। मतलब ये कौन सी ये कौन सी भागीदारी है? हेड ऑफ स्टेट राष्ट्रपति है, नया Parliament बन रहा है, हेड ऑफ स्टेट का काम उस Parliament को खोलने का है, हेड ऑफ स्टेट को परे कर दिया। तो तो लोगों को यह बात समझ आ रही है। राम मंदिर में भी बिल्कुल यही हुआ। तो देश को यह समझ आ रहा है, 90 परसेंट को समझ आ रहा है, और इसको हमें आगे ले जाना है। अब मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि हिंदुस्तान के मतलब जो बड़े बड़े बिजनेसेस हैं उनकी मदद नहीं होनी चाहिए, होनी चाहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि भैया अगर उनका सौ रुपए, उनके सौ रुपए की मदद हो रही है तो इनकी भी सौ रुपए की कर दो ना। अगर आप उनका कर्जा माफ कर रहे हो, उनका कर्जा माफ कर रहे हो, उनका आपने सोलह लाख करोड़ कर दिया और हिंदुस्तान के किसान का आपने पचास रुपए भी नहीं किया। ओबीसी स्टूडेंट्स हैं, आदिवासी स्टूडेंट्स हैं, दलित माइनॉरिटी स्टूडेंट्स हैं, उनका आपने कितना माफ किया? कुछ नहीं, फीस बढ़ा दी। और फीस बढ़ा दी नहीं, बात समझिए, आपने कहा फीस बढ़ा दी, फीस बढ़ाई प्राइवेट यूनिवर्सिटी कॉलेजेस में, सही? प्राइवेट यूनिवर्सिटी कॉलेजेस किसके? वही पांच परसेंट के हैं। वो जमीन कहां से आई? जमीन कहां से आई? आपकी जमीन, किसानों की जमीन अक्वायर की, स्कॉलरशिप खत्म कर दी। तो तो प्राइवेट अस्पताल देखिए, प्राइवेट कॉलेजेस, स्कूल्स, कॉलेजेस देखिए, बड़ी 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 यूनिवर्सिटीज देखिए। आप जीएसटी का पैसा देते हो, जमीन आपसे एक्वायर की जाती है और फिर आपकी फीस बढ़ती है। और हर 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 संस्था में यह है। मैं आपको छोटा सा उदाहरण देता हूं, फसल बीमा योजना, मैंने ये पूरी एनालिसिस की है। फसल बीमा योजना पैंतालीस हजार करोड़ रुपए हिंदुस्तान की सरकार, स्टेट की सरकार फसल बीमा योजना को देती है। फसल बीमा योजना का पैसा 16 कंपनीज को जाता है।
सोलह कंपनीज के मालिकों में एक ओबीसी, एक दलित, एक आदिवासी नहीं है। उनकी सीनियर मैनेजमेंट में जिनको करोड़ों रुपए की सैलरी मिलती है, उसमें एक आदिवासी, एक दलित, एक ओबीसी नहीं। फिर तूफान आता है, किसान का खेत खत्म हो जाता है, पैसा कहां से आया? जीएसटी से आया, किसान का पैसा गया। और फिर कंपनी कहती है भैया देखो आपके खेत में तो नुकसान हुआ ही नहीं और किसान को पैसा नहीं दिया। तो कहा जाता है कि पैंतालीस हजार करोड़ रुपए किसानों के जा, को जा रहे हैं, मगर होता क्या है, पैंतालीस हजार करोड़ रुपए सोलह कंपनी को जाते हैं। फर्टिलाइजर सब्सिडी भी यही है। जाति जनगणना से क्लैरिटी हो जाएगी। और जाति जनगणना को मैं आपको थोड़ा समझाना चाहता हूं। आप ये मत सोचिए कि जाति जनगणना सिर्फ कास्ट सर्वे है, वो जाति का सर्वे है, मगर उसमें हम इकोनॉमिक और इंस्टीट्यूशनल सर्वे भी जोड़ेंगे। मतलब क्या होगा? मतलब क्या होगा? देश को पता लग जाएगा कि इस जात में इतने लोग हैं, दलित इतने, आदिवासी इतने, गरीब जनरल कास्ट इतने, इनकी आमदनी इतनी है और हिंदुस्तान की संस्थाओं में इनकी इतनी भागीदारी है। तो पता लग जाएगा कि मीडिया में इतनी कंपनियां हिंदुस्तान की मीडिया को कंट्रोल करती हैं, इतना पैसा हिंदुस्तान की सरकार इनको दे रही है और इस संस्था में इतने ओबीसी, इतने दलित, इतने आदिवासी, वो सब संस्थाओं का होगा। तो ये एक प्रकार से नेशनल एक्सरे मान लीजिए इसको। और मुझे लगता है कि सत्तर साल बाद ये एक जरूरी कदम है कि हम असेस करें कि सत्तर साल की आजादी के बाद आज सिचुएशन क्या है और इसके बाद हमें किस डायरेक्शन में जाना चाहिए। लॉजिकल है और इसका कोई इतराज नहीं कर सकता है। यह मैं आपसे कहना चाहता था। आप ये मत सोचिए कि ये काम एक दिन का, दो दिन का, पांच दिन का है, ये लाइफ टाइम का काम है और इसको हम मिलकर करने जा रहे हैं। आप सबका Congress Congress जनरली क्रांतिकारी काम करती है। आजादी, कॉन्स्टिट्यूशन, हरी क्रांति, सफेद क्रांति, bank nationalisation, privy purse, computer revolution, ये Congress का अब नया क्रांतिकारी मिशन है। धन्यवाद।